Dear students, welcome back to my YouTube channel. इस वीडियो में हम 10th standard के Bridge Course के सातवें दिन की एक्टिविटी को समझेंगे और सॉल्व करेंगे। आज की एक्टिविटी का टाइटल है express pleasure and appreciation politely, कि अपनी खुशी को और अप्रिसिएशन को पोलाइटली कैसे हम एक्सप्रेस करेंगे। इस एक्टिविटी के लर्निंग आउटकम है communicate pleasure, appreciation and support politely. यानी इस एक्टिविटी में हम सीखने वाले हैं कि हम कैसे अपनी खुशी को, अप्रिसिएशन को और सपोर्ट को पोलाइटली कम्युनिकेट कर सकते हैं, सामने वाले को बता सकते हैं। यानी अगर हमें किसी चीज़ पर खुशी हो रही है, किसी की हम तारीफ़ करना चाहते हैं, किसी को सपोर्ट करना चाहते हैं, तो कैसे पोलाइटली अच्छे से बता सकते हैं। आज के दिन की जो पहली एक्टिविटी है वो है लर्निंग एक्टिविटी एक्सपीरियंस। इसमें हमसे कहा जा रहा है कि read the following dialogue carefully and do the activities. ये नीचे आए हुए डायलॉग को केयरफुल होकर पढ़िए और एक्टिविटीज़ को कंप्लीट कीजिए। तो नीचे आया हुआ डायलॉग टीचर और प्राथमेश नामी स्टूडेंट के बीच में है, जिसमें टीचर कहते हैं कि hello Prathamesh, why are you so serious, तुम इतने सीरियस क्यों हो? जिस पर प्राथमेश कहते हैं कि teacher because of my problems, मेरे प्रॉब्लम्स की वजह से। टीचर जिस पर कह रहे हैं कि which problems, कौन से प्रॉब्लम? जिस पर प्राथमेश कहते हैं कि I have tension about my studies and exams are near, कि मुझे अपनी स्टडीज़ के ताल्लुक से टेंशन है क्योंकि मेरे एग्ज़ाम्स नियर है, करीब है। जिस पर टीचर कहते हैं कि don't worry Prathamesh, we will solve your problems, take it easy. जिस पर टीचर कहते हैं कि प्राथमेश परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, हम तुम्हारे प्रॉब्लम सॉल्व कर लेंगे, आसानी से लो उसको। जिस पर प्राथमेश कहते हैं कि okay teacher, but how can I manage my study and household work, कि टीचर मैं अपनी स्टडी और अपने घर के काम कैसे मैनेज करूँगा। जिस पर टीचर कहते हैं कि you can manage both things by planning and doing management, कि तुम अब ये दोनों चीज़ों को अच्छे से मैनेज कर सकते हो प्लानिंग और मैनेजमेंट के ज़रिए। जिस पर प्राथमेश कहता है कि thanks teacher, शुक्रिया टीचर, धन्यवाद टीचर। तो इस डायलॉग में हमको बताया गया है कि एक बच्चा परेशान है जिसमें टीचर उसकी मदद कर रहे हैं, और जब टीचर उसकी मदद कर रहे हैं तो उस पर जो स्टूडेंट है तो वो अपने प्लेजर को, अपनी अप्रिसिएशन को और सपोर्ट को वो पोलाइटली बता रहा है। टीचर उसका सपोर्ट कर रहे हैं और स्टूडेंट उस पर अपना अप्रिसिएशन दे रहा है। तो इस डायलॉग को पढ़ने के बाद में यहाँ पर हमें कुछ क्वेश्चंस दिए गए हैं और उन क्वेश्चंस को हम देखते हैं और उनके आंसर्स लिखते हैं। तो इसके क्वेश्चंस कुछ इस तरह है कि what type of text is this, ये किस टाइप का टेक्स्ट है? तो आंसर है कि the text is a dialogue, ये टेक्स्ट एक डायलॉग है। सेकंड है कि why is the student worried, कि स्टूडेंट परेशान क्यों है? जिस पर आंसर है कि the student is worried about his studies because his exam is near, कि स्टूडेंट परेशान है अपनी पढ़ाई को लेकर क्योंकि उसके एग्ज़ाम करीब है।
थर्ड क्वेश्चन है कि how did the teacher help Prathamesh, के टीचर ने प्राथमेश की किस तरीके से मदद की। तो आंसर है कि the teacher suggested that Prathamesh should plan and manage his time wisely, कि टीचर ने प्राथमेश को ये सजेशन दिया कि वो अपने टाइम को अच्छे से वाइजली मैनेज करे और प्लानिंग करे। आज के दिन की जो दूसरी एक्टिविटी है वह है सॉल्व एक्टिविटी डेमो। इसमें कहा जा रहा है कि teacher asked to read the following dialogue carefully and asked to find out relevant point to support, कि टीचर नीचे आए हुए डायलॉग को बच्चों से पढ़ने के लिए कहेगा और उनसे वो रिलेवेंट पॉइंट को तलाश करने के लिए कहेगा। तो डायलॉग कुछ इस तरह है कि teacher do you study regularly, क्या तुम रेगुलरली पढ़ाई करते हो? जिस पर स्टूडेंट्स कहते हैं कि yes teacher I do homework on time, यहाँ टीचर मैं हर दिन अपना होमवर्क करता हूँ। जिस पर टीचर कहते हैं कि only homework, what about your actual study, सिर्फ होमवर्क ही, तुम्हारी एक्चुअल स्टडी के बारे में क्या? जिस पर स्टूडेंट कहते हैं कि but I do not get sufficient time, कि मुझको इतना टाइम नहीं मिल पाता है, काफ़ी टाइम नहीं मिल पाता है। जिस पर टीचर कहते हैं कि then you have to prepare your own study time table, तब तो तुम्हें खुद अपना स्टडी टाइम टेबल बनाना चाहिए। It is also called a study planner, इसे स्टडी प्लानर भी कहते हैं। जिस पर स्टूडेंट कहते हैं कि sir will you help me to plan this, कि सर क्या आप मुझको इसकी प्लानिंग में मदद करोगे? जिस पर टीचर कहते हैं कि sure I will help you, कि हाँ बिल्कुल मैं तुम्हारी मदद करूँगा। जिस पर स्टूडेंट कहता है कि thank you, शुक्रिया, धन्यवाद। अब इस डायलॉग को पढ़ने के बाद इसके कुछ क्वेश्चन है और उस क्वेश्चन के आंसर्स भी हमको दिए गए हैं। तो पहला क्वेश्चन है कि what do you find in this conversation, कि इस कन्वर्सेशन में तुम क्या पाते हो, क्या देखते हो? तो आंसर है कि I find the teacher is helping the student with their study, कि मैं देख रहा हूँ, मैं पाता हूँ कि इस टीचर स्टूडेंट की उसकी स्टडी में मदद कर रहे हैं। Second question is who is not getting sufficient time to study, किसको स्टडी के लिए सफिशियंट काफ़ी टाइम नहीं मिल पा रहा है? तो इसका आंसर है कि student is not getting sufficient time to study, कि स्टूडेंट को पढ़ाई के लिए सफिशियंट टाइम नहीं मिल पा रहा है। थर्ड क्वेश्चन है कि what does the teacher ask to prepare, कि टीचर ने क्या तैयार करने के लिए कहा? तो आंसर है कि teacher ask to prepare own study time table, कि टीचर ने अपना खुद का स्टडी टाइम टेबल तैयार करने के लिए कहा है। तो इस तरीके से हम देखें कि यहाँ पर एक डायलॉग दिया गया था, उस डायलॉग को पढ़ने के बाद कुछ क्वेश्चन भी दिए गए थे और उसके आंसर किस तरीके से लिखना है तो इस एक्टिविटी में हमको बताया गया है। अब यहाँ पर हमें प्रैक्टिस के लिए एक एक्टिविटी दी गई है, एक डायलॉग दिया गया है और आगे उसके क्वेश्चन भी दिए गए हैं, तो उनको हमें सॉल्व करना है। लेकिन पहले हम इस डायलॉग को पढ़ते हैं, कंप्लीट करते हैं।
Teacher gives the following dialogue and ask to understand the communicating support politely. Teacher बच्चों से कहेंगे कि नीचे आए हुए डायलॉग को वो पढ़ें और फिर नीचे जो सपोर्ट को पोलाइटली बताने के डायलॉग है तो उसको समझने की कोशिश करें। यानी इसमें देखें कि कैसे किसी को सपोर्ट करना है और कैसे किसी के सपोर्ट को अप्रिशिएट करना है, ये बच्चे जानने की समझने की कोशिश करें। तो ये डायलॉग राम और श्याम दो बच्चों के बीच में है, जिसमें राम कह रहा है कि व्हाट्स रॉन्ग विद you, तुम्हें क्या हो गया है। जिस पर श्याम कहता है कि I have got poor marks, के मुझको अच्छे मार्क नहीं मिले हैं, मुझको ख़राब मार्क मिले हैं। जिस पर राम कहता है कि hey nothing to worry about, कि परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। Only getting marks is not important, कि सिर्फ मार्क ही हासिल कर लेना इम्पॉर्टेंट नहीं है। श्याम उसमें कह रहे हैं कि could you help me please, तो क्या तुम मेरी मदद करोगे। जिस पर राम कहते हैं कि yes I am always ready to help you, कि हाँ मैं हर वक्त तुम्हारी मदद करने के लिए तैयार हूँ। जिस पर श्याम कहता है कि please suggest something to me, कि मुझको कुछ सजेशन दो, कुछ चीज़ की सजेशन करो। जिस पर राम कहते हैं कि you are very good at sports, you see your strength there, कि तुम स्पोर्ट में बहुत अच्छे हो तो तुम अपनी स्ट्रेंथ, अपनी मजबूती वहाँ पर देख सकते हो। तो श्याम उस पर कहते हैं कि thank you dear, शुक्रिया, धन्यवाद डियर। इस डायलॉग को पढ़ने के बाद में हमारे सामने ये क्वेश्चंस हैं, इन क्वेश्चंस के हम आंसर्स लिखते हैं। तो क्वेश्चन फर्स्ट है कि what do you find in this dialogue, इस डायलॉग में तुम क्या पाते हो। तो आंसर है कि I find that Ram is helping and supporting Shyam, के राम श्याम की मदद कर रहा है और उसको सपोर्ट कर रहा है। सेकंड है कि is it possible to communicate alone, कि क्या ये पॉसिबल है कि हम अकेले ही बातें करें। तो आंसर है कि no it is not possible to communicate alone, कि नहीं ये पॉसिबल नहीं है कि हम अकेले बातें करें। थर्ड है कि why is Shyam worried, के श्याम वरीड परेशान क्यों है। तो आंसर है कि Shyam is worried because he got poor marks, Shyam परेशान है क्योंकि उसको ख़राब मार्क मिले हैं। इस लेसन की लास्ट एक्टिविटी है एक्सटेंशन एक्टिविटी, पैरेलल एक्टिविटी। इसमें हमसे कहा जा रहा है कि write a dialogue with the help of given clues in the bracket, कि नीचे ब्रैकेट में कुछ क्लूज़ दिए गए हैं तो उनकी मदद से हमें एक डायलॉग तैयार करना है, लिखना है। यहाँ पे क्लूज़ में कुछ वर्ड्स दिए गए हैं, excellent, keep it up, don't worry, be happy, always think positive, exactly, please, good idea. तो इन क्लूज़ को हम सामने रखते हुए एक डायलॉग तैयार करते हैं और उसे देखते हैं। यहाँ पे मैंने डायलॉग लिखा है और जो क्लूज़ हमको दिए गए थे तो उन क्लूज़ को या उन वर्ड्स को मैंने यहाँ पे नीले कलर से लिखा है ताकि आप लोगों को समझ में आ जाए कि ये क्लू यहाँ पर शामिल किया गया है। ये जो डायलॉग है तो समीर और रोशन दो बच्चों के बीच में या दो लोगों के बीच में है, जिसमें समीर कहते हैं कि hey I just wanted to say that your presentation was excellent, you really nailed it, कि बस मैं ये कहना चाहता हूँ कि तुम्हारा प्रेजेंटेशन बहुत ही अच्छा था, तुमने सही में बहुत ही अच्छा किया। जिस पर रोशन कहता है कि thank you very much, I work really hard on it, your feedback means a lot to me. कि रोशन उस पर कहता है कि शुक्रिया, धन्यवाद, मैंने इस पर बहुत ज़्यादा मेहनत की थी और तुम्हारा फीडबैक मेरे लिए बहुत ज़्यादा मायने रखता है।
समीर जिस पर कहता है कि you are welcome, you have put in a lot of effort, कि सही में तुमने बहुत ज़्यादा उसमें मेहनत की थी। एंड it definitely shows, और सही में ये दिखाई दे रही है। कीप it up, तो इसको कंटिन्यू रखो, इसको जारी रखो। जिस पर रोशन कहता है कि thank you for your encouragement, के हिम्मत बढ़ाने के लिए शुक्रिया, धन्यवाद। I appreciate it, मैं इसको सराहता हूँ। But I am a bit worried about the upcoming project, लेकिन मैं अपने आगे आने वाले प्रोजेक्ट के ताल्लुक से थोड़ा सा परेशान हूँ। It seems challenging, ये थोड़ा चैलेंजिंग लगता है, परेशान मुश्किल लगता है। जिस पर समीर कहते हैं कि don't worry, परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। You have proven yourself before, तुम इससे पहले भी अपने आप को साबित कर चुके हो। And I have no doubt that you will handle this project with ease, और मुझको इसमें कोई शक नहीं है कि तुम ये प्रोजेक्ट भी आसानी से हैंडल कर लोगे। Believe in yourself and stay positive, बस अपने आप में भरोसा रखो और पॉजिटिव रहो। जिस पर रोशन कहता है कि you are right, I should always think positive, तुम बिल्कुल सही हो, मुझको हमेशा पॉजिटिव सोचना चाहिए। And have confidence in my abilities, और अपनी एबिलिटीज़ में कॉन्फिडेंस रखना चाहिए। I will do my best, मैं अपनी पूरा अच्छा करने की कोशिश करूँगा। जिस पर समीर कह रहे हैं कि exactly that's the spirit, remember a positive mindset can work wonders. जिस पर समीर कहते हैं कि एग्जैक्टली बिल्कुल ऐसा ही होना चाहिए और यही स्पिरिट है। हमेशा याद रखो कि एक पॉजिटिव माइंडसेट बहुत कुछ कर सकता है। Please don't underestimate your capabilities, अपनी कैपेबिलिटीज़ को, अपनी एबिलिटीज़ को बिल्कुल भी कम मत समझो। जिस पर रोशन कहता है कि thank you for reminding me, मुझको याद दिलाने के लिए बहुत शुक्रिया, धन्यवाद। I needed that reassurance, मुझको ये रीअश्योरेंस की, ये यकीन की ज़रूरत थी। You have a good point, तुम्हारे पास बहुत अच्छा पॉइंट है। जिस पर समीर कह रहे हैं कि I am glad I could help, मुझको बहुत खुशी है कि मैं तुम्हारी मदद कर सका। By the way I have a suggestion, मेरा एक सजेशन भी है। How about breaking down the project into smaller task, क्या सोचते हो कि अगर तुम अपने इस प्रोजेक्ट को छोटे छोटे टास्क में बदल दो। Setting achievable goals for each one, और हर टास्क को एक अचीवेबल गोल्स बना लो। जिस पर रोशन कहता है कि that's a good idea, ये तो बहुत अच्छा आइडिया है। It will make the project more manageable, इससे तो मेरा जो प्रोजेक्ट है तो वो और भी ज़्यादा मैनेजेबल बन जाएगा, इसको मैं और अच्छे तरीके से मैनेज कर सकूँगा। I will definitely consider it, मैं तो इसके बारे में बिल्कुल सोचूंगा। And create a plan accordingly, और इसी के अनुसार अपना प्लान भी तैयार करूँगा। जिस पर समीर कहते हैं कि great, planning ahead and taking it step by step will make things easier for you. जिस पर समीर कहते हैं कि बहुत अच्छे, पहले से ही प्लानिंग करने से और स्टेप बाय स्टेप चीज़ों को ले जाने से तुम्हारे लिए चीज़ें बहुत आसानी से हो जाएंगी। I have faith in your abilities, मुझे तुम्हारी एबिलिटीज़ में पूरा भरोसा है। I am confident that you will succeed, और मुझको यकीन है कि तुम कामयाब हो जाओगे। जिस पर रोशन कहता है कि thank you for your support and positivity, कि तुम्हारे सपोर्ट के लिए और तुम्हारी पॉजिटिविटी के लिए शुक्रिया, धन्यवाद। I feel much better now, मुझको अब बहुत अच्छा लग रहा है। I will work hard and stay focus, मैं और मेहनत करूँगा और पूरा फोकस रहूँगा। जिस पर समीर कहते हैं कि you are welcome, I am here to support you all the way. You are welcome, इस पूरे रास्ते में, इस पूरे सफ़र में मैं तुम्हारे सपोर्ट करने के लिए बिल्कुल तैयार हूँ। Remember, don't forget to be happy along the journey. लेकिन याद रखो कि इस पूरे सफ़र में यानी इस पूरी मेहनत के दौरान खुश रहना भूलना मत। स्टे पॉजिटिव, पॉजिटिव रहो and everything will fall into places, और हर चीज़ धीरे धीरे अपनी जगह पर बैठती चली जाएंगी। यानी तुम मेहनत करोगे तो हर चीज़ खुद ब खुद सेट होती चली जाएंगी। जिस पर रोशन कहता है कि thanks again, फिर से दोबारा thank you. I appreciate your kind words, तुम्हारे काइंड वर्ड्स को मैं सराहता हूँ। एंड इंकरेजमेंट, और हिम्मत अफजाई को, हिम्मत दिलाने को भी सराहता हूँ। I will keep that in mind, मैं इस चीज़ को अपने ध्यान में रखूँगा। तो यहाँ पर हमको कुछ क्लूज़ दिए गए थे और उन क्लूज़ को इस्तेमाल करते हुए हमने एक डायलॉग लिखा और इसमें हमने देखा कि कैसे हम किसी को सपोर्ट कर सकते हैं और अगर कोई हमको सपोर्ट कर रहा है तो उसको हम अप्रिशिएट कैसे कर सकते हैं। तो आज की वीडियो में बस इतना ही है। मुझे उम्मीद है कि इस वीडियो के मदद से आप लोगों ने आज के दिन की एक्टिविटी को कम्प्लीटली समझा होगा और इसमें आए हुए क्वेश्चंस के आंसर्स लिखे होंगे। अगर फिर भी आप लोगों का कोई डाउट या क्वेश्चन हो तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर पूछिए। वीडियो पसंद आए तो उसे ज़रूर लाइक कीजिए, अपने फ्रेंड्स और क्लासमेट्स के साथ में शेयर कीजिए और इसी तरह की इन्फॉर्मेटिव और एजुकेशनल वीडियोज़ के लिए मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। I will see you in my next video.